गुड मॉर्निंग, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। आज मैं आपको विजुअल एड्स, पिछले वीडियो में मैंने विजुअल एड्स में पोस्टर के बारे में डिटेल्स बताई थी। मैंने कहा था कि अगले वीडियो में आपको Charts के बारे में बताऊंगी। अगर आपने पोस्टर वाली वीडियो नहीं देखा होगा तो आप जाकर के देख लेना, उसके बारे में मैं कुछ चर्चा नहीं कर रही हूँ। विजुअल एड्स का मतलब क्या होता है? जो चीज़ आपको आंखों से दिखाई दे, दृश्य, दृश्य शिक्षण सामग्री, विजुअल एड्स बोल सकते हो, विजुअल टीचिंग एड्स बोल सकते हो, ठीक है। विजुअल एड्स मतलब दृश्य सामग्री जिसको आप आंखों से देख सकते हो, है ना। तो पोस्टर के बारे में आपको डिटेल्स बताया था, आज मैं आपको चार्ट के बारे में बताऊंगी। चार्ट, इसको आप दूसरी तरह से भी कह सकते हो, कम्युनिकेशन थ्रू रिटन वर्ड्स, लिखित सामग्री के द्वारा अपनी बातों को बताना। कम्युनिकेशन आप जानते हो, कम्युनिकेशन का मतलब होता है क्या? अपनी बातों को दूसरे तक पहुंचाना, ताकि आप जो बात कह रहे हो वही बात दूसरे के दिमाग में आनी चाहिए। जैसे मैं चार्ट का भी बात कर रही हूँ तो आपके दिमाग में चार्ट का ही चित्र उभरना चाहिए। मैं पोस्टर की बात कर रही हूँ तो आपके दिमाग में पोस्टर की बात उभरनी चाहिए। मैं खरगोश की बात कर रही हूँ तो आपके माइंड में खरगोश की बात उभरनी चाहिए। मैं दाल चावल की बात कर रही हूँ, आपके दिमाग में दाल चावल की बात उभरनी चाहिए। तभी एक श्रोता, एक वक्ता के बीच में जो वक्ता ने कहा, जो स्पीकर ने कहा, वही ऑडियंस ने सुना, तो ये कहलाता है कम्युनिकेशन और ये कहलाता है प्रभावी कम्युनिकेशन, इफेक्टिव कम्युनिकेशन। ऐसा नहीं कि मैंने बताया आपको खरगोश, आपके दिमाग में बिल्ली की चित्र उभर रहा है, तो ये इफेक्टिव कम्युनिकेशन नहीं है। चलो, हम कम्युनिकेशन एक बड़ा चैप्टर है, बाद में बताऊंगी। आज मैं आपको विजुअल एड्स के बारे में बता बता रही हूँ, जिसमें है चार्ट, है ना। चार्ट में कई प्रकार के चार्ट हैं, याद रखना। एक है Tree Chart, दूसरा है Organisational charts, तीसरा है Line Chart, चौथा है फ्लो चार्ट, है ना। Tree chart, organisational chart, line chart, flow chart, bar chart. Bar में भी दो प्रकार के हैं, एक है मल्टीपल बार चार्ट और दूसरा है डिवाइडेड बार चार्ट। इसके बाद एक चार्ट और प्रकार है पिक्टोरियल चार्ट, और एक चार्ट और है आपका पाई चार्ट। तो देखो, परीक्षा में आपके आते हैं कई प्रकार के प्रश्न कि चार्ट के प्रकार बताइए, जो यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन देने जा रहे हैं बच्चे उनके लिए बता रही हूँ। और अगर आप TGT, PGT और कॉम्पिटिटिव टेस्ट देने जा रहे हो तो इन सारे चार्ट के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए।
अब हम एक एक चार्ट के बारे में डिस्कस करते हैं। पहला चार्ट लेते हैं हम Tree Charts के बारे में। फर्स्ट चार्ट हम Tree Charts के बारे में चर्चा करते हैं। Tree Charts आप मेरी अगर बुक्स देखे होंगे या पढ़े होंगे तो मेरी बुक्स में आपने देखा होगा कि मैं अक्सर, है ना, मैं अक्सर किसी भी चीज़ को एक चार्ट के माध्यम से बताती हूँ। मान लो हमने पोषक तत्वों के बारे में बताया, है ना, न्यूट्रिएंट्स कितने प्रकार के हैं, है ना, तो न्यूट्रिएंट्स में हमने ट्री बना दिया, एक पेड़ बना दिया। इधर कार्बोहाइड्रेट, इधर हमने ले ली प्रोटीन, इधर ले लिया फैट, इधर ले लिया विटामिन्स, इधर ले लिया मिनरल्स, इधर ले लिया हमने वाटर। तो ये Tree Charts के माध्यम से अब अपनी बात बताते हैं। इसी तरह से आप अपनी फैमिली, फैमिली को प्रदर्शित करना चाहते हो Tree Charts के माध्यम से, तो यहाँ पर आएंगे आपके दादाजी, ठीक है, यहाँ पर दादाजी से कितनी ब्रांचेज निकली, है ना, यहाँ पर परदादा आएंगे, परदादा कर दो, यहाँ से आपके आ गए दादाजी, और दादाजी से फिर कई सारे ब्रांचेज निकले जो आ गए आपके ताऊ जी, चाचा जी, बुआ जी, है ना, है ना, और आपके पिताजी। ये फिर पिताजी से कितनी सारी ब्रांचेज निकले, ये तो देखो, मान लो आपके भाई आ गए, आपकी बहन आ गई, है ना, भाई में अगर दो भाई हैं तो एक भाई इधर भी आएंगे, तीन भाई हैं तो तीन चार्ट बनेगा, दो बहनें हैं तो दो बनेगा, है ना। इस भाई के कितने बच्चे हैं ये बनेगा। इस, इस चीज़ को आप Tree Charts के माध्यम से बता सकते हो। समझ गए बात को? Tree Charts के माध्यम से आप इनको बता सकते हो। समझ गए बात को? Tree Charts में सम-, समझती हूँ, आपको समझ में आ गया होगा। इसी प्रकार से फिजिकल डेवलपमेंट को या इमोशनल डेवलपमेंट को बालक का या किसी भी चीज़ को आप Tree Charts के माध्यम से बता सकते हैं। तो चलिए Tree Charts आपको समझ में आ गया। अब दूसरा लेते हैं हम संस्थागत चार्ट। संस्थागत चार्ट, संस्थागत चार्ट में क्या है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के चित्र को अगर हम ड्रॉ करना चाहते हैं तो संस्थागत चार्ट के माध्यम से हम करते हैं। किसी भी संस्था को, मान लो हमको कॉलेज को प्रदर्शित करना है, है ना, कॉलेज को ही बताना है, तो कॉलेज हमने यहाँ लिया। कॉलेज का हेड कौन होता है? प्रिंसिपल होता है, तो यहाँ पर हमने प्राचार्य लिखा, ठीक है ना, प्रिंसिपल लिखा या प्राचार्य लिखा, समझ गए, प्रिंसिपल लिखा या प्राचार्य लिखा, बात समझ में आ गई। इसके बाद प्राचार्य के अधीन कितने लोग रहते हैं, है ना, कितनी लोग रहते हैं, कितने प्रोफेसर रहते हैं, तो यहाँ पर Associate Professor आ गए और यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर आ गए।
ठीक है, उनके अधीन। और एसोसिएट प्रोफेसर में भी कई हैं, जैसे साइंस है तो साइंस आएगा, आर्ट्स है तो आर्ट्स आएगा, कॉमर्स है तो कॉमर्स आएगा, एमबीए का है तो एमबीए का आएगा, इंजीनियरिंग का है तो इंजीनियरिंग का आएगा। इस तरह से सारे ब्रांच आएंगे, समझ गए एसोसिएट में। इसके बाद साइंस में देखेंगे तो इसके नीचे कौन आता है, लैब असिस्टेंट। तो यहाँ पर लैब असिस्टेंट देखेंगे, क्या आएगा, लैब असिस्टेंट इसके नीचे आ रहा है। इसी तरह आर्ट्स में, आर्ट्स में कोई लैब असिस्टेंट नहीं होता। अगर म्यूजिक है और Home Science है तब यहाँ पर भी लैब असिस्टेंट आएगा। अगर Home Science है तो आर्ट्स में कौन कौन से पेपर हैं, मान लो Home Science है, साइकोलॉजी है, ज्योग्राफी है, है ना, ज्योग्राफी है, तो इनमें तो लैब असिस्टेंट आएगा। लेकिन अगर आपके मान लो हिस्ट्री पेपर है, है ना, हिस्ट्री है, सोशियोलॉजी है, तो इनमें लैब असिस्टेंट की जरूरत नहीं होती है। हिंदी है, अंग्रेजी है, ऐसे में तो आपको समझ में आ गया। इसके बाद इसी तरह से कॉमर्स में जो जो ब्रांच है उसमें कितने असिस्टेंट प्रोफेसर है, कितने एसोसिएट प्रोफेसर हैं, और सबके नीचे जो सबको कंट्रोल करता है, है ना, ऑफिस स्टाफ, सबसे नीचे आएगा ऑफिस स्टाफ। ऑफिस स्टाफ में कौन आएगा, है ना, आपके अकाउंटेंट आएंगे, डबल ए ओ आएगा, अकाउंट ऑफिसर आएंगे, है ना, और आपके ऑफिस सुपरिटेंडेंट आएंगे, ऑफिस सुपरिटेंडेंट। इसके बाद यूडीसी आएंगे, फिर एलडीसी आएंगे, है ना, और सबसे नीचे आएगा आपका चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, मतलब पियोन, पियोन चतुर्थ श्रेणी का फोर्थ ग्रेड जो वर्कर है वो इसके नीचे आएगा। तो इस तरह से अगर किसी भी संस्था को हम प्रदर्शित करना चाहते हैं तो हम करते हैं किससे, किसी भी संस्था को के बारे में हमको जानना है या बताना है तो उसकी आप Organisational charts बता दीजिए और लोगों को एट ए टाइम पता चलेगा कि प्रिंसिपल है जो सबसे टॉप मोस्ट पर है, नीचे जो है आपको पियोन है, इसमें पता चल जाता चल जाता है कितने असिस्टेंट है, कितने एसोसिएट है, कितने ब्रांचेज है, कितने लैब असिस्टेंट है। ये सारी जानकारी अगर आपको देना है तो संस्थागत चार्ट के माध्यम से आप दे सकते हैं। इसके बाद तीसरा चार्ट जो है वो मैं आपको बता रही हूँ Line Chart के बारे में। मिटा दें, चलो मिटाती हूँ। Line Chart, किसी भी चीज का आपको Line Chart अगर बनाना है, है ना, तो आप मान लो हमको सोने का Line Chart बनाना है कि सोने में कितनी वृद्धि हुई है या कितनी गिरावट आई सोने के दाम में। मान लो हमारी शादी हुई थी उन्नीस सौ बानवे में, तो उन्नीस सौ मैं अपनी शादी से लेकर के आज तक देख रही हूँ कि इस तीस सालों में कितना सोने के दाम में वृद्धि हुई है, कितनी दाम में वृद्धि हुई। अगर हम इसको Line Chart के माध्यम से देखना चाहते हैं तो सबसे पहले हम देखेंगे उन्नीस सौ नब्बे में सोने का भाव था मेरी शादी के टाइम में, ये था साढ़े पाँच हजार रुपये, कितने था? साढ़े दो हज़ार तक आते आते सोने का भाव है ना, उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पंचानवे में सोने का भाव हो गया था छप्पन सौ, ठीक है। इसके बाद दो हज़ार तक आते आते सोने का गिरावट आ गई थी, ये आ गई थी साढ़े चार हज़ार। दो हज़ार पाँच तक हम सोने का देखते हैं तो यहाँ तक आ गया था सोना का नौ हज़ार। दो हज़ार दस तक हम देखते हैं तो सोने का एकदम से बढ़वार हुई और सोना हो गया बारह हज़ार। दो हज़ार पंद्रह तक आते आते सोना देखते हैं पच्चीस हज़ार हो गया। दो हज़ार बीस तक आते आते सोना अब पचास हज़ार के करीब पहुंच गया। और 2022 में देखते हैं तो सोना का कीमत बावन हज़ार रुपया हो गया है। अगर इसी चीज़ को, इसी तालिका को, सोने की कीमत को हम Line Chart से दिखाना चाहते हैं कि कैसे ग्राफ ऊपर जा रहा है, तो ये देखो, ये तो आपके हो गए आंकड़े। यहाँ पर हमने क्या लिया, ये ओ से आता है, ये एक्स एक्सिस है और ये है तुम्हारा वाई एक्सिस, ठीक है, वाई एक्सिस। अब ये देखो यहाँ पर हमने दस दस का मार्जिन, पाँच पाँच का मार्जिन बनाया तो उन्नीस सौ नब्बे, पंचानवे, दो हज़ार, है ना, फिर दो हज़ार के बाद क्या आया, दो हज़ार पाँच, फिर दो हज़ार दस, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार बीस और दो हज़ार आ गया तुम्हारा बाईस, यही है ना। इसको हम देखना चाहते हैं। इधर हमने कीमत लिख दी पचपन सौ, मैंने पचपन सौ से हमने स्टार्ट किया, यहाँ तक पचपन सौ है, यह मैंने स्टार्ट किया पचपन सौ का। फिर हमने ग्राफ बनाई, कितने से बढ़ रहे हैं, ये देखो एकदम से बढ़ रहे हैं छप्पन सौ, तो ये पचपन के बाद, पचपन के बाद यहाँ हमने छः हज़ार कर दिया, ठीक है, पाँच पाँच का इंटीग्रेशन लगा रहे हैं, पचपन, छः हज़ार, फिर हमने सात हज़ार ले लिया, दस दस का इंक्रीमेंट लगा दिया, दस सात हज़ार, ये हो गया तुम्हारा आठ हज़ार, ये हो गया तुम्हारा नौ हज़ार, है ना, फिर आ गया सीधे दस हज़ार, यहाँ आ गया ग्यारह हज़ार, ठीक है। इसी तरह से करते करते ये आ गया वाई एक्सिस में पचास हज़ार मान लो यहाँ पर आते आते, ठीक है। अब नब्बे में हमारी शादी हुई नाइन्टी टू में, तो नब्बे में सोने का भाव के क्या था, पचपन, तो पचपन सौ में मतलब यहाँ था, यहाँ मैंने एक बिंदी बना दी। पंचानवे में छप्पन, छप्पन कहाँ आएगा, इसके ठीक बगल में, तो ये वाली बिंदी जस्ट इसके ऊपर आएगा। फिर पैंतालीस मतलब गिर गया है ना, पैंतालीस, पैंतालीस ये मान लो ये पैंतालीस है, है ना, पैंतालीस सौ। तो सोना दो हज़ार में आकर के यहाँ गिर गया, ठीक है। फिर देखिए नौ हज़ार, अब सोना सात आठ हज़ार, नौ हज़ार, नौ हज़ार कितने, दो हज़ार पाँच में यहाँ आ गया, नौ हज़ार में यहाँ आ गया, ठीक है। अब दो हज़ार पंद्रह में कितना आ गया, इसको मिटा देती हूँ। दो हज़ार दस में आ गया सोना, दो हज़ार दस ये है, है ना। यहाँ सोना आ गया आपका क्या भाव है, बारह हज़ार। दस यहाँ था तो ये बारह हज़ार यहाँ आ गया मान लो, है ना। और अब पचास हज़ार, पचास हज़ार देखो यहाँ आ रहा है, कितने, दो हज़ार कब, बीस में, ये बीस वाला आंकड़ा है, यहाँ पर पचास हज़ार आ गया, यहाँ आ गया। और अब बावन हज़ार, इससे भी आगे करते हैं बाईस में, तो ये बावन हज़ार। इस तरह से जो लाइन बन रहा है, देखो इस लाइन को यहाँ से मिलाएंगे, इसको हमने यहाँ से मिलाया। और पाँच में कौन सा था लाइन, दो हज़ार पाँच में सोना कौन सी थी, पैंतालीस सौ, हाँ नब्बे आ गया, पंचानवे, पंचानवे आ गया ये, है ना, दो हज़ार आ गया ये। फिर पाँच में नौ हज़ार, नौ हज़ार ये, ये सीधे ऐसे जाएगा। फिर कितना, बारह हज़ार, दस ग्यारह बारह, ये, ये ऐसे जाएगा। बारह हज़ार के बाद कितना आ गया, पचास हज़ार, ये देखो, और फिर बावन हज़ार। तो ये जो देख रहे हो कि लाइन जो यहाँ से बढ़ रहा है, ये ये ये, फिर यहाँ से ये ऐसे ऐसे, इस तरह से जो सोने की कीमतों में जो वृद्धि हो रही है, गोल्ड के सोने की कीमतों में जो वृद्धि हो रही है, इसको हम इस माध्यम से दिखा सकते हैं। सोने की कीमतों को हम Line Charts से दिखा सकते हैं। इसी तरह से आप अपनी पढ़ाई को भी, है ना, ला दिखा सकते हो। अगर आपके पास मार्क्स है, मान लो मार्क्स है, ठीक है, तो आप ये देखो कि आप उसको भी शो कर सकते हो कि हमारे टेंथ में कितने नंबर आए, ट्वेल्थ में हमारे कितने नंबर आए, ग्रेजुएशन के फर्स्ट ईयर में कितने नंबर आए, सेकेंड ईयर में कितने नंबर आए, थर्ड ईयर में कितने नंबर आ गए, है ना, एमए के प्रीवियस में कितने नंबर आए, फाइनल में कितने नंबर आए, कोई कंपटीशन दिया तो उसमें कितने नंबर आए। तो इन सारे नंबरों को, परसेंटेज को आप यहाँ ईयर रखोगे, ऊपर परसेंटेज रखोगे और फिर आप देखोगे कि आपका क्या परसेंटेज आया है। मतलब आप पढ़ाई में अव्वल हो रहे हो या नीचे जा रहे हो या ऊपर जा रहे हो, आपकी बढ़ोतरी हुई है या कमी आई है, इसको भी आप Line Charts से शो कर सकते हो। इसी तरह से आप अखबार पढ़ते हो, अखबार देखना पलट करके, आज का कोई भी अखबार आपके घर में आया होगा तो देखना, इसके जो पीछे वाला है, जैसे शेयर मार्केट है या आपके जो वोट है, है ना, कौन सा पार्टी को कितना वोट मिला, कितना पिछले साल कितना मिला था, इस साल कितना मिला, कितनी गिरावट दर्ज की गई, कितना उनमें उछाल आया, कितने ज़्यादा उनको वोट मिले, ये सारे चीज़ों को Line Charts के माध्यम से हम दर्शा सकते हैं। तो आज मैंने आपको Line Charts के बारे में डिटेल्स बताया और आपको Organisational चार्ट और Tree Charts के बारे में बताया। आगामी वीडियो में मैं आपको pie chart, pictorial chart, bar chart, flow chart, इन सबों के बारे में डिटेल्स बताऊंगी। तब तक के लिए हम राधे राधे, जय श्री राधे, अपने बात को ख़त्म करते हैं।